Hello friends, welcome to my channel. Friends, Mrs Kohli की तरफ से प्यार भरा नमस्कार, सत श्री अकाल, आदाब। दोस्तों, एक बार मैं फिर हाजिर हूँ एक नई रेसिपी के साथ। आज हम बनाने वाले हैं बहुत ही ज़्यादा होममेड जलेबी। जी हाँ, घर की बनी जलेबी की तो बात ही निराली है। तो चलिए फिर देर ना करते हुए स्टार्ट करते हैं और देखते हैं ये बढ़िया सी जलेबी किस तरह से बनाएंगे। तो फ्रेंड्स, ये देखिए, मैंने पहले से ही थोड़ा बैटर बनाकर तैयार किया हुआ है। ये मैंने मैदा लिया है एक कटोरी और उसमें डाल दिया पानी और उसे मैंने एक दिन के लिए अच्छी तरह से मिक्स करके रख दिया था। तो इसमें ये देखिए, आपको होल्स दिखाई दे रहे हैं ना, ये खमीर इसमें उठ चुका है। तो अब हमें इसमें बेकिंग सोडा, बेकिंग पाउडर, यीस्ट, कुछ भी ईनो भी डालने की ज़रूरत नहीं है और जलेबी हमारी बहुत टेस्टी बनेगी। तो एक कटोरी मैंने इसमें मैदा डाल दिया था ना, तो एक कटोरी मैं इसमें मैदा और ऐड करूंगी। तो इसी कटोरी के हिसाब से मैंने मैदा इसमें ऐड किया था। तो यानी कि अगर आप हाफ के जी मैदा ले रहे हैं तो उसमें से आधा आप पहले भिगो कर रख दीजिए एक दिन के लिए और आधा उसमें बाद में ऐड करेंगे जब हम जलेबी को बनाएंगे। तो थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए हम इसका अच्छी तरह से बैटर तैयार कर लेते हैं। बिल्कुल मैं आपको अभी इसकी कंसिस्टेंसी दिखाती हूँ कि किस तरह का बैटर हमें तैयार करना है बढ़िया सी जलेबी बनाने के लिए। तो आपको इसमें कुछ भी ऐड करने की ज़रूरत नहीं है और जलेबी हमारी बहुत टेस्टी बनेगी। तो चलिए पहले बैटर बनाकर तैयार कर लेते हैं। तो हलवाई भी इसी तरह से जलेबी बनाते हैं। तो कंसिस्टेंसी मैं अभी आपको दिखा देती हूँ। तो अच्छी तरह से थोड़ा थोड़ा पानी डालते हुए हमें इसका बैटर लगाना है। इसमें लम्स बिल्कुल नहीं होने चाहिए, गांठें बिल्कुल नहीं रहनी चाहिए और अच्छी तरह से इसे स्मूथ करना है। तो पानी इसमें थोड़ा सा और ऐड करूँगी। तो एक साथ पानी डालने की गलती कभी मत कीजिएगा, नहीं तो बैटर आपका पतला हो जाएगा तो जलेबी अच्छी नहीं बनेगी। तो मेहनत हमें ज़्यादा इसमें नहीं करनी पड़ती है। देखिए, अगर आपको जिस दिन जलेबी खानी है ना, उसी के हिसाब से आप इसमें आ, पहले आधा बैटर घोल कर एक दिन पहले रख दीजिएगा, आधा आप इसमें बाद में ऐड करके फटाफट से जलेबी फ्राई कीजिएगा। तो ये देखिए, ये कंसिस्टेंसी हमें चाहिए, रनिंग कंसिस्टेंसी। इसमें से मतलब कि टूटनी नहीं चाहिए, जो इसकी धार है ना वो टूटनी नहीं चाहिए। तो बस बैटर हमारा बिल्कुल तैयार है। तो अब मैं क्या करूँगी, अब मैं इसे डाल लूँगी एक पॉलीथीन में, यानी कि दूध की थैली में। तो आपको मैं स्पून की हेल्प से भी दिखा रही हूँ। ये देखिए, देख रहे हैं ना कितना स्मूथ बैटर बना है, बिल्कुल रनिंग कंसिस्टेंसी है इसकी। तो इसी तरह की कंसिस्टेंसी हमें चाहिए। तो चलिए फिर मैं दिखाती हूँ।
तो ये देखिए मैंने दूध का जो थैली होती है ना, पैकेट आता है, उसे मैंने अच्छी तरह से क्लीन कर लिया है, बिल्कुल अच्छी तरह से साफ़ करके सुखा लिया है। तो इसी में मैं बैटर डालकर जलेबी को अच्छी तरह से फ्राई करूँगी। तो आप बॉटल का भी इस्तेमाल कर सकते हैं, उसमें होल कर सकते हैं, जैसे भी आपको इजी लगे आप कर सकते हैं। तो मैंने फिल कर ली है थैली को, ये देखिए अच्छी तरह से बैटर इसमें डाल दिया। तो ज़्यादा मैं जलेबी नहीं बना रही, थोड़ी सी ही जलेबी बना रही हूँ। तो बस अब हमारा ये बैटर तो हो गया तैयार। अब बनाते हैं बढ़िया सी चाशनी। तो चाशनी भी देख लेते हैं किस तरह से बनाएंगे। तो देखिए मैं कढ़ाई में बना रही हूँ चाशनी, क्योंकि डिप करने में आसानी रहती है। तो एक कप के करीब मैंने ले ली है चीनी। तो एक कप मैं चीनी ले रही हूँ, आधा कप मैं डाल दूँगी उसमें पानी। आधा कप से थोड़ा सा ज़्यादा है, बस ज़्यादा नहीं डालना, आधा कप ही समझ लीजिए। अब इस चीनी को हमें अच्छी तरह से मेल्ट करना है। तो फ्रेंड्स अगर आप थोड़ी ज़्यादा जलेबी बना रहे हैं तो चाशनी भी आपको ज़्यादा बनानी पड़ेगी। अगर आप दो कप के करीब चीनी ले रहे हैं तो आपको एक कप पूरा भरकर पानी का इस्तेमाल करना है। देखिए ज़्यादा पानी मत डालिएगा कि आपकी चाशनी थोड़ी ज़्यादा हो जाएगी। तो अगर आप पतली चाशनी होगी ना तो जलेबी जैसे ही आप उसमें डालेंगे ना तो जलेबी जो है ना वो सोगी हो जाएगी, तो वो खाने में अच्छी नहीं लगेगी, क्रिस्पी नहीं बनेगी। तो इसलिए आप ध्यान से चाशनी बिल्कुल सही मात्रा में चीज़ें ऐड करके आप चाशनी बनाइएगा तो आपकी जलेबी कभी भी ख़राब नहीं बनेगी, बहुत ही क्रिस्पी टेस्टी हमारी जलेबी बनकर तैयार होगी। तो अच्छी तरह से चीनी को हम मेल्ट होने तक पका लेते हैं, फिर मैं आपको दिखाऊंगी कि इसकी कंसिस्टेंसी भी हमें किस तरह की चाहिए। और चीनी अगर आपकी साफ़ नहीं है तो आप इसमें एक से दो चम्मच दूध डाल लीजिएगा, उसके बाद आपकी जो चाशनी है ना बिल्कुल क्लीन हो जाएगी, ऊपर से झाग आप उतार दीजिएगा तो बढ़िया चाशनी बनकर तैयार हो जाएगी। तो देखिए चाशनी हमारी लगभग तैयार हो चुकी है और बहुत ही क्लीन है चाशनी। तो अब हम क्या करेंगे, अब हम इसमें डाल देंगे थोड़ा सा ऑरेंज फूड कलर, थोड़ा बढ़िया कलर आ जाएगा। और टेस्ट के अकॉर्डिंग डालते हैं हरी इलायची का पाउडर, मिक्स कर लेते हैं इसे अच्छी तरह से। तो ज़्यादा कलर आप मत डालिएगा, थोड़ा सा चुटकी भर कलर ही ऐड कीजिएगा। देखिए कलर अगर आपको ऐड करना है या तो आप बैटर में ऐड कर लीजिएगा या आप चाशनी में ऐड कर लीजिएगा। तो एक ही जगह ये देखिए आपको मैंने दिखा दी है, चाशनी हमारी बिल्कुल तैयार है। बस इसे रखते हैं साइड पर और फटाफट से मैंने बनाना भी स्टार्ट कर दिया है। बिल्कुल हलवाई वाली फीलिंग आ रही है। देखिए कितनी ज़बरदस्त हमारी जलेबी बनकर तैयार हो रही है। और जो ऑयल का टेम्परेचर है वो भी हमें नॉर्मल ही रखना है। तो जैसे ही हमारी जलेबी इसमें थोड़ी सी फ्राई होगी तो वो ऊपर आ जाएगी। तो ये तो मैं हलवाई वाली फीलिंग दिखा रही हूँ आपको। तो हमारी जलेबी बन रही है। वैसे आप छोटी छोटी एक एक गोल गोल बनाइएगा, आसान रहता है चाशनी में डिप करना भी, क्योंकि उनका तो बर्तन बड़ा होता है तो आराम से वो बड़ी बड़ी जलेबी बनाकर उसमें डिप करते हैं। तो इजी रहता है। तो बस अब ये क्या करना है, अब इसे हमें हल्का सा फ्राई करना है एक साइड से, उसके बाद हम दूसरी साइड टर्न कर देंगे और उसे भी अच्छी तरह से फ्राई कर लेंगे। तो हल्का गोल्डन कलर आने तक हमें इसे फ्राई करना है। तो देख रहे हैं ना आप कितनी ज़बरदस्त लग रही है जलेबी, और हमने इसमें कुछ भी ऐड नहीं किया, सिर्फ मैदा है और चाशनी बनाई है और जलेबी हमारी ज़बरदस्त बनकर तैयार होगी। तो आप घर पर ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे ज़रूर बताइए आपको ये रेसिपी कैसी लगी है। अगर वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए और मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ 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 मेरे चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। देखिए हल्का गोल्डन कलर इसमें आ गया है ना, बस अब बारी आती है इसे चाशनी में डिप करने की और फटाफट से चाशनी इसमें एब्जॉर्ब हो जाएगी और बहुत ही रसेदार जलेबी हमारी बनकर होममेड तैयार होगी। तो मैं पहले इसे अच्छी तरह से डिप कर लूँ, फिर मैं बाकी की जलेबियाँ भी बनाकर तैयार करूँगी। तो बहुत इजी है घर पर जलेबी बनाना फ्रेंड्स, आप ट्राई ज़रूर कीजिए। मैंने कई रेसिपीज़ जलेबी की डाली हुई हैं, दाल की जलेबी की भी रेसिपी मैंने इसमें अपलोड की हुई है, आप वो भी ज़रूर देखिएगा, तो आपको बहुत अच्छी लगेगी। तो अब मैं सिंपल ही एक एक जलेबी को राउंड राउंड करती हुई बनाती जाऊंगी और काफ़ी ढेर सारी जलेबी बना लेंगे। हमारे आसपास तो खड़े भी हो गए हैं जलेबी खाने के लिए, तो वो भी जलेबी खा रहे हैं और बहुत टेस्टी जलेबी बनी है। तो फटाफट से बनाते हैं और एंजॉय करते हैं। तो फ्रेंड्स अगर आपको वीडियोस पसंद आए ना, प्लीज़ लाइक का बटन ज़रूर प्रेस कीजिए और पूरी वीडियो देखा कीजिए, तभी आपको पता चलेगा कि हम ये किस तरह से बना रहे हैं। तो जो जलेबी फ्राई हो रही है उसे हम चाशनी में डिप करते जाएंगे। और मुझे इस तरह से दूध की थैली में डालकर जलेबी को गोल गोल घुमाना बहुत अच्छा लगता है। बॉटल वगैरह में मैं कम ही डालती हूँ और जलेबी तो हमारे यहाँ वन वीक में बनती ही रहती है। तो आप भी इसे ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको ये बहुत पसंद आएगी। तो फटाफट से मैं ये जलेबियाँ बनाकर फिर मैं आपको दिखाती हूँ कि हमारी ये जूसी जलेबी कैसी बनी है और बहुत टेस्टी। देखिए मैं ज़्यादा बड़ी बड़ी तो बना नहीं रही, पतली पतली जलेबी बना रही हूँ। पतली जलेबी ही ज़्यादा क्रिस्पी बनती हैं। ये देखिए ढेर सारी जलेबी बन गई हैं और काफ़ी तो गायब भी हो गई हैं, मतलब खा खा ली हैं। तो ये देखिए मैं आपको तोड़ के दिखाती हूँ। तो आपके मुंह में अभी पानी आ गया होगा, बहुत ही टेस्टी हमारी ये जलेबी बनी है। तो आप ज़रूर ट्राई कीजिए, आपको ये बहुत पसंद आने वाली है। तो दोस्तों फिर मिलती हूँ एक और नई रेसिपी के साथ। और हाँ, सब्सक्राइब करना मत भूलिएगा, क्योंकि नई नई वीडियोस की नोटिफिकेशन आप तक मिलती रहेगी। तो फिर मिलती हूँ, बाय बाय।